जैसा कि आप जानते ही हैं साल 2008 में मानिता दत के साथ संजय दत ने शादी रचाने के बाद अपने जिन्दगी में आए बदलाव के साथ काफी कुछ देखा था लेकिन मानिता दत ने संजय दत का उस वक्त साथ दिया था जब संजय दत दिल्कुल अकेले पड़ गये थे मा को खोने के बाद संजय दत जिब जेल की सजा कार रहे थे उनके लिए जेल से बाहर आने के बाद नई जिन्दगी की शिरुवात करना आसान नहीं था संजय दत अपनी पत्नी मानिता का साथ पा कर पुराने दर्द को भूलाने में आसानी से आगे बड़ पा रहे थे संजय दत के लिए उनके बच्चे बहुत जादा हास है ऐसे में संजय दत की बात हो रही है तो चली आपको बता दे संजय दत की पतनी मानिता की तस्वीरे आप दिख रहे होंगे संजय दत को लेकर कई बार मानिता दत से सावाल हुए थे तब संजय दत की पतनी मानिता दत काफी ज़ादा एमोशनल हो जाती थी जिल से बाहर आये थे संजय दत, कॉन्फरेंस रखा गया था तब भी संजदत की पत्नी उतनी ही जादा भावुक हो गई थी बताना शाहेंगे हम आपको संजदत की पत्नी इतनी भावुक थी कि वो अपने आखों में आने वाले आसु को नहीं रोक पा रही थी ये कुछ आप देख रहे होंगे तस्वीर संजदत की तीसरी पतने मानिता दती है पहली शादी उन्हें उन्हें रिचा शर्मा से की थी कैंसर से ही रिचा शर्मा करेधन हुआ दूसरी शादी दास समय तक नहीं चिले तीसरी शादी मानिता के साथ उनकी हुई आज मानिता दत ना सिर्फ संजदत बलकि संजदत की पत्नी और उनकी घर की परिवार की रक्षक के तौर पर रहती हैं संजदत की पत्नी आज संजदत के इलाज के वक्त उनके साथ नहीं हॉस्पिटल भी जाते नहीं दिखाई दी क्योंकि घर पर दो जुड़वा बच्चे है शाहरान और इकरा जिनका सेहत जिनके दिमागों पे असर ना हो अपने पिता के विमारी को लेकर इसकी लिए मानिता दत अपने बच्चों को संभालती रही है संजदत के घर परिबार की बात हो रही है तो आपको बता दे संजदत की पत्नी वाके में बहुत जादा भावुक हो जाती है और उनके आँखों में आसू हमेशा ही आ जाता है संजदत की पत्नी की ये तस्वेरे देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वाकई में संजदत की पत्नी कितनी emotional है वहीं संजदत की cancer को लेकर एक statement जो मानेता दत ने share की उसमें उन्होंने cancer का जिक्र नहीं किया था क्योंकि वो cancer को लेकर already अपने पत्नी को लेकर बहुत चिंदित है और घर से बाहर वो नहीं निकल रही दुबई में पाच मही ने गुजाने के बाद संजदत की पत्नी घर लोटी है जो कि अपने पती को कापी मिस कर रही थी और संजदत अपनी पत्नी के लोटने से खुश तो है लेकिन बिमारी की वज़ा से फिर घर से दूर जाने के लिए मजबूर है और इस मजबूरी की कारण मानित अदत अपने पती के हाल को समझ रही है और वो अपने दुख जाहिर नहीं कर पा रही है नेक्शनाई नियूस जूम से दृपतिकी रिपोर्ट